आली और तेशी बैलकरी में बैठे हुए थे आली तेशी के फेस पर करसकता हुआ क्याता है कि मूनलाइट के नीचे मैं तुम्हारी आँखों को बहुत ही क्लियली देख पा रहा हूँ मैं तुम्हारी इस आँखों को हमेशा ही याद रखना जाता हूँ फिर चाहे तुम्हारा चेहरा जैसा भी दिखने लगे मैं तुम्हारी आँखों से तुम्हें ढूंड लूँगा तेशी कहता है पता ने आज तुम इतने जादा सेंसिटिव क्यों हो हम कभी अलग नी होने वाले मैं जानता हूँ कि तुम्हें इस बात का डर है कि मैं तुम्हें अकिला छोड़के चला जाऊंगा लेकिन अगर ऐसा हुआ तो भी तुम मेरे पीछे भी जमुझे ढूंटे हुए आ जाऊंगे है ना और वो आली को आस्मान की ओर देखनी के लिए कहता है कि वहाँ पे देखो अगर तुम मुझे प्यार कते हो तो फिर में एक स्टार बन जाऊंगा और फिर वहां आस्मान से ही मैं तुम्हें हमेशा सपोर्ट करता रहुंगा लेकिन अभी यहाँ पे देखो अभी तो मैं तुम्हारे साथ हूँ ना अभी हम दोनों साथ है तो हमें कुछ मज़ेदर चीज़े करनी चाहिए तेशी ने बहुती फणी चेहरा बनाया था तो फिर आली हसने लगा और वो कहता है कि हाँ तुमने सही कहा मैं इंदजार करूँगा जब तुम्हारा मन होगा तब तुम मुझे सब कुछ बता देना और अगे से जब भी तुम अपने टास्क पूरे करने चाहूंगे तब तुम मुझे भी अपने साथ ले जाना और यहाँ तक कि वो आली को प्रिंसेस केके बलाता है कि मेरी प्रिंसेस मुझे तुम्हे अच्छे से ट्रेट करने दो आली बलश हो गया और क्याता है कि मुझे इसके आदित नहीं है तुम मुझे उस नाम से क्यों बला रही हो तिशी उसके करेब आगया और क्याता है कि मैं तुम्हे उस नाम से क्यों नहीं बला सकता जब हम दोनों अकेले होंगे तब मैं तुम्हे इसे नाम से बलाओंगा फिर वो बहुत सारा लव में करते हैं और फिर सुबह हो गई आली पहले जाग गया था और वो तिशी को देखता हुआ सोच रहा था कि तुम अब पुरी तरह से रोबोट बन गए हो लेकिन मुझे कुछ भी अजीब मैसूस नहीं हुआ शायद एक रोबोट के पास भी उसका खुद का एक दिल होगा और उस दिल में उसके खुद के इंपोर्टन परसन होगे आली ये सब कुछ सोचते हुए तिशी की बाड़ी पे करेस करा था तब है तिशी की नेंद खुली और वो आली का हाथ पकड़ी उसे अपने और खींचता है और कहता है कि ये तुम क्या करे थे क्या तुम छुपके से मेरी बाड़ी देखना चाते थे आली कहता है कि मैंने काफी लंबे वक्त से अच्छे से नीन ली ही नहीं है मतलब कि मुझे रात को अच्छे से नीन नहीं आ ती इसलिये मैं कब से जा गया था और कब से मैं तुम्हारी बारी देख रहा था। तिर्शी कहता है कि जब मैं वापस नहीं आया था तब तुम कीसे देखते थे। ऑली सोचता है कि तिर्शी अच्छानक से जैलिस क्यों हो जाता है। और वो कहता है कि of course, मैं तुम्हारे साथ जैसे रहता हूँ, वैसे मैं सब के साथ थोड़ी रहता था, मैं हर रोस ड्रॉंक होके सुबह तक सोता रहता था यहां तक कि तुम मिंप्यान से भी पूछ लेना, मैं हमेशा घर पे ही रहता था सिर्शी कहता है कि हाँ ठीक है लेकिन तो मुझे ये बताओ कि अब तुम्हें दूसरों के टच से आलर्जी क्यों नहीं होती सिर्शी ने तुम्हें टच किया था फिर भी तुम्हें एलरजी क्यों नहीं हुई और यह बताता है कि मेरे फैमली डाक्टर ने ये दवाई ढूंडी है जिसे मेरी ये बीमारी ठीक हो गई है ताकि मैं ओ फैमली में वापस जा सकूँ तुम्हारे जाने के बाद जो कुछ भी हुआ मैं वो सब कुछ बता दूँगा लेकिन मैं तुमसे एक चीज़ जाना चाता हूँ तुम्हारे साथ जो कुछ भी हुआ हो चाहे तुम मुझे वो बताना चाते हो या फिर ना चाते हो मैं तुम्हारे साथ चलना जाता हूँ मतलब कि इतने वक्त तक तुम जहां पे थे वहां पे मुझे वे अपने साथ ले चलो तरशी सोचता ही कि आज पहली बार मुझे ऐसा फिल हुआ कि मैं मैं बन गया हूँ